काका का खाज ही मारे, क्या बात की खाज ही काका खुद ने कौन पतो। मैं 20 दिनों के अंदर काका खास तो बता देते हैं, तू तेरे काम मकसद में कामयाब तो थे हो गया कि थे हमारी टिकट कटवा दी, पर वह खाज के जनता ने वह खास तो बता दो। क्यों ये चुनाव एक आम चुनाव नहीं है। चूरू लोकसभा की जनता एक सांसद चुनने के साथ साथ में एक बहुत बड़ा इस चुनाव के मार्फत से हम देश को एक बहुत बड़ा संदेश देने का काम कर रहे हैं। आज दुनिया की सभी मीडिया अपने इस चुनाव के ऊपर नजर लगाए बैठी है। सबके मन में एक बात की उथल पुथल है कि चूरू में क्या होगा, चूरू में क्या होगा। एक काल चूरू में 4 लाख पार जागो यो होगो मन पता है। जो आवाज हमने उठाई है एक सोच के लिए उठाई है। चुनाव लड़ना ही मकसद नहीं, हमने बहुत से चुनाव लड़े हैं और आपके आशीर्वाद से bhadra ने तो हमेशा वो मान सम्मान दिया जिसके बारे में जितना कहूं उतना कम है। प्रजातंत्र का जीता जागता कोई स्वरूप है तो ये bhadra की जनता है जिन्होंने मेरे पिता के 5 साल की अथक मेहनत के ऊपर मुझे 72,000 की लीड दी, तो bhadra तहसील ने दी है। और सिर्फ लोगों के सुख दुख में पहुंचकर, लोगों के साथ कनेक्ट बनाकर, लोगों के बीच में रहने से लोगों का मन जीता गया है और लोगों ने उसका भरपूर आशीर्वाद दिया और एक बार नहीं दो दो बार लगातार दिया और तीसरी बार की तैयारी चल रही है, ये मुझे लगता है। और इसी यही खूबसूरती है प्रजातंत्र की कि आपके बीच में, कि आपके साथ है, आपके सुख दुख में शामिल रहने वाला व्यक्ति जिसको आप पसंद करते हैं, जिसकी आपकी पसंद होती है, वो उसको आप चुनकर एमपी और एमएलए बनाते हो। पर ऐसी व्यवस्थाएं बैठ जाती हैं जहां लोग थोपने का काम करते हैं, उस अपने थोपने को चैलेंज किया है। कोई प्रजातंत्र में आगे बढ़ेगा, आपका नेतृत्व करेगा और आगे बढ़ेगा तो वो आपके आशीर्वाद से बढ़ेगा, किसी काका का चमचागिरी करने को नहीं बढ़ेगा। इस मकसद के साथ चुनाव लड़ रहे हैं। और यही बात सोचकर मैंने ये बड़ा मजबूत कदम मेरी जिंदगी का उठाया। यह आसान नहीं था ये फैसला लेना, बहुत सोच समझकर सोचा इस बात को, 10 बार नहीं 50 बार सोचा कि समस्या आएंगी और बहुत ज्यादा समस्या आ सकती हैं, आगे भी आ सकती हैं, क्योंकि भाजपा में तो लोग जाता दिखे, आ तो कोई कौन दिखे, हिम्मत हारा बायड़े करी है। <coughs> और सिर्फ वह बात के लिए करी है कि प्रजातंत्र जिंदा रहना चाहिए। साथियों, इसका ये मतलब ये नहीं ये चुनाव खत्म भी हो जाएगा, एक विधायक एक सांसद, हम बन भी सांसद बन भी जाएंगे, पर इसका जो संदेश है वो आने वाले बहुत लंबे समय तक पड़ता है, ये मेरा मानना था, इसलिए मैंने ये मजबूती कदम उठाया। लोग परिभाषा बदलना चाहते हैं चुनावों की, लोग आपकी सोच के ऊपर सोच रहे हैं, आप समझ भी नहीं पाते कि वो क्या सोच रहे हैं।
अगली बार थारो उम्मीदवार कर्नाटका हुआ तो थे उन वोट थाने गिरना पड़ता। थारी हवा पानी मिट्टी ने कोई समझ नहीं आदमी को पातो। लोगों का अहंकार, लोगों का घमंड, लोगों का इतना हावी हो जाता कि आप एक आम जनता में बैठा हुआ एक आम आदमी समझ नहीं पाता। पर प्रजातंत्र की ताकत ही यही है और इस ताकत को बरकरार करने के लिए कोई भी कीमत चुकानी पड़े आपका भाई हमेशा चुकाने के लिए तैयार रहेगा। इसी बात के लिए मैंने ये बात उठाई थी। मैंने 10 साल के कार्यकाल के अंदर हमेशा विकास को अपना एजेंडा बनाया। हमने बेहतरीन काम कराए। हम सिर्फ एक विचार के साथ चल रहे थे कि जिस तरह मजबूती के साथ में किसान भाइयों का बीमा का मुद्दा हो, चाहे नई रेलगाड़ियां चलानी हो, चाहे नई राष्ट्रीय राजमार्ग बनाने हो, चाहे स्कूलों में कमरे बनाने हो, गांव में मोबाइल टावर्स खड़े करने हो, नए पोस्ट ऑफिस बैंक्स खोलने हो, पासपोर्ट सेवा केंद्र खोलना हो, एक वर्ल्ड क्लास सिंथेटिक ट्रैक हम churu में लेके आए, चाहे वो खोलना हो। मकसद राजनीति के अंदर यही होता है कि एक सांसद और एक विधायक मुझसे बहुत पूछते हैं कि जब विचारधारा क्या रही है, एक विचारधारा के साथ आप जुड़े रहे हो इतने साल तक, अब नई विचारधारा में आए हो। मैं कहता हूं जनता का विकास हो, जनता का भला हो, जनता के सच्चाई ईमानदारी के साथ सेवा करो, उससे बड़ी विचारधारा धरती पे कोई नहीं होती। और यही पद इन्हीं के लिए बने हैं, मैं इस विचारधारा को ही मानता हूं और इसी बात के लिए मैं खड़ा रहा हूं। एक व्यक्ति के कारण ये शुरू हुआ हुआ 15 साल से ये लड़ाई है। काका का खाज ही मारे, कह बात की खाज ही काका खुद ने कौन पतो। मैं 20 दिनों के अंदर काका खास तो बता देते हैं, तू तेरे काम मकसद में कामयाब तो थे हो गया कि थे हमारी टिकट कटवा दी, पर वह खाज के जनता ने वह खास तो बता दो। ये काका जैसे लोग जो बैठे हुए हैं ये आज आपके भी घर में घुस गए हैं और इसका असर आपको दिखेगा आने वाले 4 साल में। अभी दिखा नहीं है इतना ज्यादा, पर दिख जाएगा, क्योंकि इन लोगों की मानसिकता हमेशा दबाने की रही है, कुचलने की रही है, डराने धमकाने की रही है। और मैं मानता हूं प्रजातंत्र के अंदर इसकी कोई जगह नहीं है। अगर ऐसा कोई व्यक्ति कर रहा है तो किसी न किसी एक को खड़ा होना पड़ेगा, इसीलिए हम खड़े हुए हैं। ये लोग आज भी इस मंशा से चुनाव लड़ रहे हैं। इन लोगों को ट्रांसफर करवाना, 100-100 बच्चों का ट्रांसफर हुआ, कोई बोलने की हिम्मत नहीं रख पाया। आज भी सरपंचों को खुलेआम डराया जाता है कि थाने 4.5 साल काटना कोनी के, माइक पे बोलने की चीजा को नहीं हुआ, पर इन लोगों ने माइक से बोलकर आप लोगों तक संदेश देने का काम किया है कि हम, हम बैठे हैं तो हम आपको डरा धमका के रखना चाहेंगे। और काका ने तो हद ही पार कर दी जब नाका खोलने की बात कर ली। काको को नाको लगेगो, जब दारू की लकड़ी की डीजल की गाड़ियां निकलेगी काको कड़वाओगो। यो भी वक्त आन लाग रहे है। और देखो थे कि जमानों आगे प्रजातंत्र के अंदर 30-30 साल नौक इस प्रजातंत्र में पद लेने वाले आदमी आज खुले मंचों से यह हाँ कर रहे हैं कि थाने दारू की गाड़ी काटनी है क्यों काटनी, या ना सोचिए churu की बात कर रहे हैं, वह, वह churu लोकसभा की बात कर रहे हैं। वह थाने भी यह चीज के धमकाऊंगा कि दारू की डीजल की लकड़ी काटनी गाड़ी काटनी है तो काका संपर्क करना पड़ेगो कि आप बात नहीं सहन कर सका के।
यह बात सहन को नहीं हो भाई। ये चुनाव सिर्फ हार जीत का नहीं है, एक सांसद को बनाने का नहीं है, ये चुनाव उससे पार का है। ये चुनाव हमारे प्रजातंत्र को, हमारे आत्मसम्मान को, हमारे स्वाभिमान को बचाने का चुनाव है। इसलिए आपका भाई खड़ा हुआ है इस चुनाव के अंदर और हम इसको इनको दिखा के जाएंगे कि आज भी हिंदुस्तान के अंदर प्रजातंत्र जिंदा है और जनता अपना फैसला जब उन्नीस तारीख को सुनाएगी तो काका कन काम बात कुछ नहीं पावेगो। साथियों, बहुत से मुद्दे रहे हैं। एक चार सौ पार का नारा दे दिया भाजपा ने और इस चार सौ पार के नारे से जो भय का माहौल बना है क्षेत्र के अंदर, ये दूसरा सबसे बड़ा चिंता का विषय है। अभी हमारे साथी आपको बता रहे थे, ये चार सौ पार चार सौ पार करते करते ऐसी हालत पैदा कर दी कि लोग एक अनिश्चितता के माहौल में जी रहे हैं। ये अनिश्चितता इतनी बड़ी है कि इस अनिश्चितता के साथ में हर आदमी के मन में भय बैठ गया कि चार सौ पार करूं क्यों रहा हो, काम तो दो सौ बहत्तर में चाल जा, पर मानने कौन ला रहे, के करना चाहे है। ऊपर से दो लोग और कह गया, दो सांसद कह गया इनका प्रत्याशी कि सांसद चार सौ पार कर दिए तो संविधान में संशोधन कर देगा, या छोटी मोटी चीज ना मान लियो थे थाने लगे कि क्योंकि चुनाव दिल्ली को है, ये चुनाव विधान लोकसभा को है, एमे गांव के काम शायद कम पड़ेगा, पर एमे कोई सी गलत नीति बन जा तो थारे आने वाले पंद्रह साल तक बीस साल तक बच्चा ने बहुत कुछ सहन करना पड़ेगा। कोई बात को नहीं कि चार तारीख में जब रिजल्ट आओगो, छह तारीख में सुबह थे रात में टीवी खोलोगा नौ बजे तो थाने पतो लगेगो आज से चुनाव बंद और थे गया, कोई सरपंच को नहीं, कोई बीडीसी को नहीं, कोई जिला परिषद को नहीं, कोई एमएलए को नहीं, एमपी को नहीं। चार सौ पार को मतलब यो हुआ है, या भी हो सके कि थे टीवी खोलो एक दिन नौ बजे थाने पतो चले काल से आरक्षण बंद, क्या करेगा भाया? क्योंकि चार सौ को मतलब सरकार बनानो को नहीं, चार सौ को मतलब यो है कि कुछ ऐसा करना जो जनता के हित में तो हो ही नहीं सकता। इसलिए चिंता का विषय है, जागना पड़ेगा आप सभी को और सोचना पड़ेगा दस बार। ये चुनाव नहीं, इन्होंने बहुत बड़ी एक लड़ाई की बात कर रखी है, अपने को पता नहीं चल पा रहा कि करना क्या चाहते हैं। इसलिए हम सब ने मजबूती से साथ में एक इंडिया गठबंधन बना है। आम आदमी पार्टी से लेकर सीपीएम और आरएलपी, हनुमान भाई साहब लड़ रहे हैं चुनाव, सब ने मिलकर एक एक बीड़ा उठाया है। और मन तो न्यू लगन लग रही है कि चार सौ में रोड़ो पड़ गयो, पर अपना दो सौ बहत्तर पार करने की बात बन लसका है। जय साहब हूं चालिया पच्चीस जीरो पच्चीस जीरो चाला करती, ये आजकल पंद्रह सीट कांग्रेस की बोलन लगी है और चुनाव छब्बीस न पड़ेगो न, जब इंडिया गठबंधन की पंद्रह सीट आ जा तो कोई बड़ी बात ना मान लियो थे। तो भाइयों लोग जो आप लोग बैठे हुए हो, कई लोगों ने कई लोगों ने इस बारे में शायद मन ही नहीं बना रखा होगा, वह चुनाव के अंदर इस बात ने समझने को अंदर एक चुनाव और मान के बैठ गए हैं। यो एक और चुनाव कौन है भाइयों, यो देश को सबसे बड़ो चुनाव है। और कुछ तो अपन ने ऐसा किया ही है जो सारी मीडिया देश की अपने churu में आन लाग रही है, अपने bhadra में आन लाग रही है, अपने nohar में आन लाग रही है। मैं थाने सारा कहूँ, ठंडे दिमाग से सोच के जरूर देखियो। ये आवाज जो उठाई है, ये आवाज आपके आने वाले बच्चों के कल के भविष्य के लिए उठाई है, ये किसी एक पद की लालसा के लिए नहीं उठाई गई है। ये बहुत लोग आपको भ्रमित करने की बात करेंगे। मैं ऐसे माहौल के अंदर आप सबका सहयोग मांगने आया हूं। मेरे अल्पसंख्यक भाई सब बैठे हुए हैं, आप साथी बैठे हुए हो, सभी हमारे बहुजन समाज के लोग बैठे हुए हैं, हमारे मेरे सभी व्यापारीगण, सभी छोटे मोटे हमारे हम जितने भी समाज छत्तीस कौम के लोग बैठे हुए हो, मैं सबसे एक ही आह्वान करता आया हूं, एक साफ सुथरी राजनीति करने का काम किया हमने हमेशा। भाई से कभी भाई को लड़ाया नहीं, सबको जोड़ कर चले हैं, कभी तेरी मेरी करी नहीं जिंदगी में आज तक किसी के बारे में भी। पिताश्री का साफ सुथरा राजनीतिक जीवन रहा है, पर लोगों की मंशा रही नहीं है। जब किसी भी कोई की जमीन से जुड़ा हुआ व्यक्ति आगे बढ़ता है तो लोग काटने की कोशिश करते हैं। 2014 में पिताजी का राजनीतिक जीवन खत्म करने का काम किया तो इसी काका ने किया, उन्नीस में किया तो इसने कोशिश करी, काका कामयाब नहीं हुआ, 24 में कामयाब हो गए। अगर हम आज आवाज़ नहीं उठाएंगे, आने वाला कल हमारे बच्चों का सुरक्षित नहीं। अहंकार और घमंडी लोगों के से लबालब लोगों के हाथ में अगर राज चला गया तो लोगों को बहुत यातनाएं सहन करनी पड़ेंगी।